Good morning student, online tutorial Hindi class lecture 22 में हिंदी लिटरेचर के क्लास में स्टैंडर्ड सिक्स के बच्चों का स्वागत है। बच्चों, आपने प्रीवियस लेक्चर हिंदी लिटरेचर के क्लास में अपनी पाठ्य पुस्तक का चैप्टर वन कविता पढ़ा था। आपने उस चैप्टर में कविता का भावार्थ, शब्दार्थ तथा प्रश्नोत्तर लिखा था। आज हम हिंदी लिटरेचर के क्लास में लेक्चर 22 में इसी कविता के बाकी प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे तथा कुछ मौखिक प्रश्नों का भी को भी समझेंगे। यहाँ आप ध्यान देंगे भाषा ज्ञान। आपकी बुक में ये भाषा ज्ञान है। यहाँ देख बच्चों, आप अपने बुक में भाषा ज्ञान देखेंगे। भाषा ज्ञान यहाँ देखेंगे, उसका नंबर वन है, नाच नाच उठते हम नीचे, ऊपर तुम गाया करती, मीठे मीठे आम रस भरे नीचे टपकाया करती। यहाँ बच्चों ध्यान देंगे, उपयुक्त पंक्तियों में नाचना, गाना, टपकाना आदि शब्द किसी न किसी काम को करने के बारे में बता रहे हैं। ये सभी शब्द क्रिया कहलाते हैं। कविता में ऐसे ही क्रिया शब्दों को छांटकर लिखना, लिखिए। यहाँ आप लिखेंगे आपकी कविता के अनुसार, तो आप फर्स्ट में लिखेंगे क में बोलना, ख में घुलना, ग में कूकना, घ में खाना, अंग में बुलाना, च में लाना, छ में आना, ज में करना। ये सभी क्रिया शब्द है। टू में आप देखेंगे नीचे दिए गए शब्दों का वर्ण विच्छेद कीजिए। यहाँ आपका वर्ण कोई शब्द दिया है कोयल, डाली, मिठास। इसको आप यहाँ देखेंगे, आपका एग्जाम्पल यहाँ समझाया गया है। क में ओ की मात्रा, य में अ, ल में अ। यहाँ देखेंगे ख में डाली, इसको आप लिख, इसका वर्ण विच्छेद आप करेंगे ड जोड़ आ जोड़ ल जोड़ ई, डाली। उसके बाद आपका ग है मिठास। इसमें आप ध्यान देंगे म में ई की मात्रा है, फिर ठ में आ की मात्रा है, स में अ की मात्रा है। इसको आप ऐसे लिखेंगे, यह हो गया आपका मिठास। अब यहाँ देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री में संज्ञा शब्दों के लिए उचित विशेषण शब्द लिखना है। संज्ञा शब्दों के लिए उचित विशेषण शब्द लिखिए। आप यहाँ यहाँ क में देखेंगे कोयल दिया है आपके बुक के अकॉर्डिंग, यहाँ पर काली कोयल। यहाँ है गाना यानी मधुर गाना, यहाँ आप विशेषण लगाएंगे मधुर। ग में धरती, आप कविता में पढ़ेंगे तो यहाँ लिखा हुआ है प्यासी धरती, यहाँ प्यासी होगा। घ में मीठी बोली, क अंग में कड़ी धूप, च में काले बादल, छ में रस भरे आम, ज में प्यारी माँ। यहाँ आप ध्यान देंगे, कोयल कोयल के पहले काली, गाना के पहले मधुर, धरती के पहले प्यासी, बोली के पहले मीठी, धूप के पहले कड़ी, बादल के पहले काले, आम के पहले रस भरे और माँ के पहले प्यारी। ये सभी विशेषण है। आप जानते हैं कि जो सब संज्ञा की विशेषता बताता है वह विशेषण कहलाता है, इसलिए ये आपके विशेषण शब्द है। अब बच्चों आप देखेंगे यहाँ आपके बुक में रचना रचनात्मक अभिव्यक्ति दी हुई है। ये सिर्फ आपको पढ़ने और समझने के लिए है। यहाँ आप देखेंगे, यहाँ कह रहा है कि कोयल के बारे में अप्रत्याशित जानकारी प्राप्त कीजिए और बताइए। यहाँ आप देखेंगे, क्या आप सबको ज्ञात है कि कोयल की लगभग 150 प्रजातियां हैं। आप इसको बच्चे जानेंगे कि कोयल की प्रजाति कितनी होती है, 150। यहाँ देखेंगे दिया है मीठी वाणी से संबंधित कुछ दोहे नीचे दिए गए हैं, उन्हें पढ़िए। यहाँ आपके कविता में भी कोयल की मीठी वाणी के बारे में बताया गया है कि कोयल अपनी मधुर वाणी से सबका मन मोह लेती है, वह दूसरों को भी अच्छा आचरण करने को सीख देती है। यहाँ आप देखेंगे, काका कागो धन हरे, कोयल काको दे, मीठे बचन सुनाए के जग को बस कर ले। यहाँ देखिए वचन के बारे में दिया है कि का, काका काको धन हरे, कोयल काको दे। कह रहा है कि यहाँ कौआ जो है कागा, वो क्या करता है, किसी का धन तो वो हरता नहीं है, लेता नहीं है। कोयल काको दे, कोयल किसको क्या देती है, लेकिन कह रहा है कि मीठे वचन सुनाए के जग को बस कर ले। लेकिन दोनों में अंतर है कि कोयल क्या करती है, अपने मीठे वचन से सुनाकर सबको वह अपने बस में कर लेती है, सबका मन मोह लेती है। इसलिए मधुर वाणी में इतनी शक्ति होती है कि वह अपने मधुर व्यवहार से, अपनी मधुर वाणी से हम किसी को भी अपने तरफ आकर्षित कर सकते हैं। यहाँ आप ख में देखेंगे, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपहु शीतल होए। यहाँ भी यह भी आप पढ़ेंगे, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपहु शीतल होए। कह रहा है कि मधुर वाणी जो है ऐसी बोलनी चाहिए जो कह रहा है कि अपने मन को भी शांति मिलती है, दूसरे भी इससे प्रसन्न होते हैं और खुद भी व्यक्ति प्रसन्न होता है। बच्चों, आज आपने अपने चैप्टर वन कविता को को आपने पढ़ा, उसके प्रश्नों को सॉल्व किया। आज आपका चैप्टर ये समाप्त होता है। अब नेक्स्ट क्लास में हम सेकेंड चैप्टर के साथ मिलेंगे। आज के लिए धन्यवाद।